नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, देश के समस्त केंद्रीय कर्मचारी पेंशन भोगी और राजकीय कर्मचारी और पेंशन भोगी के लिए बहुत बड़ी खबर है। 2023 निकल गया है। 2024 में पेंशन और कर्मचारियों को तीन बड़ी सौगातें मिल सकती हैं। महंगाई भत्ता जो हर साल मिलता है, साल में दो बार, तो जनवरी 2024 में चार परसेंट बढ़ने की संभावना। वहीं HRA और टीए यानी कि ट्रैवल अलाउंस और हाउस रेंट अलाउंस भी बढ़ेगा और साथ में Fitment Factor भी बढ़ सकता है। तो ये तीन बड़ी जो लाभ हैं कर्मचारी को 2024 में मिल सकते हैं। तो जनवरी 2024 में 50 परसेंट आपका डीए हो जाएगा, फिर आपको ये मूल वेतन में जोड़ दिया जाएगा, फिर जियो आप डीए आपका शून्य हो जाएगा। Fitment Factor अभी दो दशमलव पाँच सात है, उसको तीन गुना तक किया जा सकता है। तो चलिए पूरी बड़ी खबर है 2024 की जान लेते हैं, वीडियो शुरू करते हैं, let's go. 2023 की तरह नया साल भी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए सौगातों भरा हो सकता है। खबर है कि मोदी सरकार लोकसभा चुनाव से पहले केंद्रीय कर्मचारी को एक साथ कई बड़े तोहफे दे सकती है। इसमें महंगाई भत्ता, house rent allowance, travel allowance और Fitment Factor में वृद्धि शामिल है। केंद्र सरकार ने 2023 में आठ फीसदी कुल डीए बढ़ाया है और संभावना है कि नए साल में फिर जनवरी में चार फीसदी डीए बढ़ सकता है। हालांकि डीए एआईसीपीआई इंडेक्स के छमाही आंकड़ों पर निर्भर करेगा और इसके बाद ही अन्य भत्तों में इजाफा होगा। चर्चा तो ये भी है कि लोकसभा चुनाव से पहले लंबे समय से उठ रही कर्मचारियों की Fitment Factor की मांग को पूरा करते हुए इसे बढ़ाया जा सकता है। हालांकि अभी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। नए साल में चार प्रतिशत बढ़ सकता है महंगाई भत्ता। दरअसल केंद्र सरकार द्वारा साल में दो बार जनवरी और जुलाई में कर्मचारी पेंशनों के डीएडीआर की दरों में संशोधन किया जाता है, जो कि एआईसीपीआई इंडेक्स के छमाही के आंकड़ों पर निर्भर करता है। 2023 के लिए दोनों दरों का ऐलान हो गया है और अब अगला डीए साल 2024 में रिवाइज होगा, जो जुलाई से दिसंबर 2023 के एआईसीपीआई इंडेक्स के आंकड़ों पर निर्भर करेगा। सितंबर तक आए आंकड़ों के से कयास लगाए जा रहे हैं कि नए साल में डीए 50 प्रतिशत या इससे पार हो सकता है। भले ही सितंबर में एआईसीपीआई इंडेक्स एक दशमलव सात अंक घटकर एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच पर रहा, लेकिन डीए का स्कोर अड़तालीस दशमलव पाँच चार फीसदी पहुंचा। अगर दिसंबर तक डीए स्कोर बढ़कर पचास फीसदी तक पहुंचता है तो डीए में फिर चार प्रतिशत वृद्धि होना तय है। हालांकि अभी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर के आंकड़े आने जारी होने बाकी हैं। इसके बाद तय होगा कि 2024 जनवरी में कितना डीए बढ़ेगा। अगर दिसंबर तक महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत पर पहुंचता है तो कर्मचारियों को सैलरी रिवाइज होगी, क्योंकि केंद्र सरकार ने सेवन्थ पे कमीशन का गठन के साथ डीए के रिवीजन के नियमों को तय किया था कि डीए पचास प्रतिशत होने पर शून्य हो जाएगा। पचास प्रतिशत डीए को मौजूदा बेसिक सैलरी में जोड़कर जोड़ दिया जाएगा और डीए की गणना शून्य से शुरू होगी या फिर नया वेतन आयोग भी लागू किया जा सकता है। हालांकि अंतिम फैसला केंद्र सरकार द्वारा ही लिया जाएगा। 2024 में हाउस रेंट अलाउंस भी वृद्धि संभव। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो डीए के बढ़ते ही नए साल में केंद्र की मोदी सरकार हाउस रेंट अलाउंस यानी कि HRA में भी तीन फीसदी की वृद्धि कर सकती है। इसके बाद HRA सत्ताईस प्रतिशत से बढ़कर तीस प्रतिशत हो जाएगा, लेकिन यह तभी होगा जब डीए पचास प्रतिशत के पार होगा, क्योंकि कर्मचारियों के हाउस रेंट अलाउंस के डीए के हिसाब से रिवाइज किया जाता है।
वित्त विभाग के मेमोरेंडम के मुताबिक डीए के पचास फीसदी क्रॉस होने पर HRA तीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत हो जाएगा। इससे वेतन में बीस हज़ार से ज़्यादा की वृद्धि हो सकती है। सरकारी कर्मचारी जिस शहर में काम कर रहे होते हैं उस शहर के हिसाब से उन्हें हाउस रेंट मिल दिया जाता है। हाउस रेंट अलाउंस में तीन कैटेगरी होती हैं, जिसमें पचास लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहर एक्स कैटेगरी में आते हैं, जिनकी संख्या पाँच लाख से अधिक होती है वो वाई श्रेणी में आते हैं। पाँच लाख से कम आबादी वाले शहर जेड कैटेगरी में आते हैं। तीनों कैटेगरी के लिए मिनिमम HRA चौवन सौ, छत्तीस सौ और अठारह सौ रुपये होगा। वर्तमान में एक्स श्रेणी कर्मचारियों को उनके बेसिक वेतन के सत्ताईस फीसदी, वाई श्रेणी के कर्मचारियों को अठारह फीसदी से बीस फीसदी और जेड कैटेगरी के कर्मचारियों को नौ से दस फीसदी की दर से हाउस रेंट अलाउंस दिया जा रहा है। टीए यानी कि ट्रैवल अलाउंस में वृद्धि संभव। डीए और HRA के अलावा नए साल 2024 में ट्रैवल अलाउंस यानी कि टीए में भी वृद्धि हो सकती है। चूँकि अलग अलग पे बैंड के साथ ट्रैवल अलाउंस को जोड़ा जाता है, ऐसे में सैलरी में अच्छा उछाल देखने को मिलेगा। वर्तमान में हायर यानी कि टीपीटीए सिटीज़ में ग्रेड एक से दो का ट्रैवल अलाउंस अठारह सौ और उन्नीस सौ रुपये, ग्रेड थ्री से आठ में छत्तीस सौ रुपये प्लस डीए मिलता है। वहीं दूसरी जगहों के लिए ये दर अठारह सौ रुपये प्लस डीए है। ऐसे में डीए के बढ़ते ही टीए में भी वृद्धि होगी और सैलरी बढ़ेगी। हालांकि यह सब 2024 मार्च में तय होगा, क्योंकि जनवरी की डीए का ऐलान मार्च तक किया जाता है। ऐसे में डीए के बढ़ते ही ट्रैवल भी ग्रेड के हिसाब से बढ़ जाएगी। हालांकि अभी इसकी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। 2024 में बढ़ सकता है Fitment Factor. मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार लोकसभा चुनाव से पहले केंद्र की मोदी सरकार कर्मचारियों के Fitment Factor पर भी कोई बड़ा फैसला ले सकती है। वर्तमान में सेवंथ पे कमीशन के तहत कर्मचारियों को Fitment Factor दो दशमलव पाँच सात फीसदी और बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये। संभावना की कर्मचारियों की मांग को देखते हुए इसे दो दशमलव पाँच सात से बढ़ाकर तीन फीसदी किया जा सकता है। अगर ऐसा हुआ तो बेसिक सैलरी अठारह हज़ार से बढ़कर इक्कीस हज़ार हो जाएगी। इस तरह अलग अलग लेवल के कर्मचारियों की सैलरी में अलग अलग वृद्धि होगी। उदाहरण के तौर पर यदि किसी केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो भत्तों को छोड़कर उसकी सैलरी अठारह हज़ार रुपये गुणित दो दशमलव पाँच सात, तो इस प्रकार से छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये का लाभ होगा। तीन गुना Fitment Factor होने पर सैलरी इक्कीस गुणित तीन बराबर तिरसठ हज़ार रुपये होगी। इससे पहले सरकार ने दो हज़ार सोलह में Fitment Factor को बढ़ाया था और इसी साल में सेवन पे कमीशन को भी लागू किया गया था।